देखियो ये मोटे ने क्या बोल रहा है ये, अरे लाला सिक्स पैक ऐप बोल रहा है। कह रहा भाई ये एक साल में भी अगर पतला हो जाए ना तो पार्टी दूंगा। चार महीने मेरा बॉडी वेट केवल सिर्फ चार किलो कम हुआ। उसके बाद जब पहली बार मैं एक मिनट लगातार दौड़ा, एक दिन क्या हुआ कि मैं हल्की सी मेरी तबीयत खराब हुई, मैं डॉक्टर के पास गया, उसने पूछा एज, मैंने कहा थर्टी नाइन। कह रहे इनका बीपी चेक करो, इनकी शुगर चेक करो। एक व्यक्ति जिसको लाइफ में पहली बार अचानक कोई बोले इनका बीपी शुगर चेक करो, तो मुझे लगा बीपी शुगर क्यों चेक कर रहे हो भाई, अरे थोड़ी सी तबीयत खराब है दवाई दो मैं घर चला जाऊंगा। कह रहे नहीं नहीं यार थर्टी नाइन एज है, अब तो ये समस्या आने वाली है। मैंने कहा क्यों? कह रहा अपना पेट देखो। मैंने कहा ये, कह रहे तो ओवरवेट हो आप, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम तो आएंगी ही आएंगी। तो मुझे मेरे एक दोस्त ने कहा भाई जिंदगी का स्वाद नहीं ले पाएगा, पैसे कितने भी कमा ले। मैंने कहा जिंदगी का स्वाद कैसे मिलेगा? कह रहा जब सब कुछ ठीक होगा। दुनिया की बेहतरीन से बेहतरीन मिठाई आपके लिए व्यर्थ है अगर आपके पेट में जरा सा भी दर्द है। जब मैंने पहली बार शब्द सुना ना कि इनका बीपी और शुगर चेक करो, तो मुझे लगा यार ये क्या हो गया मेरी लाइफ के साथ में। पढ़ते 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 इतना अच्छा बिजनेस सेटअप मैंने बना लिया, अब मैं इसका एंजॉय कैसे करूंगा। बच्चे मेरे छोटे थे तब तो हम स्ट्रगल कर ही रहे थे, अब बच्चे बड़े हो गए, अब बच्चों की शादियां होंगी, उसका एंजॉय हम कैसे करेंगे। फिर मैंने डिसाइड किया ट्रांसफॉर्मेशन करना है। और ट्रांसफॉर्मेशन की जर्नी में जब करना शुरू किया ना, पहले तीन महीने तो मेरे को कोई रिजल्ट ही नहीं मिला। नेक्स्ट डे जब मैंने वर्कआउट किया तो मेरा सारा शरीर टूट रहा था दर्द के मारे। मेरी जगह कोई और तो कहता भाड़ में जाए यार, दर्द होगा, इतना इतना मुश्किल काम है ये। मेरे एक और दोस्त ने शुरू किया, वो पहले ही दिन उसने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम कर दिया, मेरे बराबर वेट का रनिंग मारे आया, पैर का मांस फट गया, छह महीने तक वो उसी का ट्रीटमेंट कराता रहा। लेकिन मैं धीरे धीरे छोटे छोटे स्टेप करता गया। एक बार में बीस कदम से भाग नहीं पाता था मैं। लोधी रोड मेरा वहां शोरूम है, उसके पास में लोधी रोड में मैं रनिंग करता था, बीस, सिर्फ बीस कदम, फिर पैदल चल लिए, फिर बीस कदम। अगले हफ्ते के अंदर जाकर मैं बीस से साठ सत्तर कदम पर आ पाया। उसके बाद जब पहली बार मैं एक मिनट लगातार दौड़ा तो मुझे लगा मैंने वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया। एक मिनट लगातार रनिंग, जॉगिंग, वो भी कोई रनिंग का मतलब वो फास्ट स्पीड रनिंग नहीं। फिर एक समय ऐसा आया कि लोधी गार्डन लगभग ढाई किलोमीटर का रेडियस है पूरा। जब ढाई किलोमीटर को मैं चार हिस्सों में कर लेता था, चार हिस्से करके थोड़ा दौड़ लिए, डेढ़ दो मिनट जितना भी दौड़ सकते हैं, फिर रुक गए, फिर धीरे धीरे चले, फिर कर लिया। एक समय ऐसा आया ढाई किलोमीटर का पूरा रेडियस मैं एक बार में करने लगा। फिर एक समय आया कि ढाई किलोमीटर रनिंग और ढाई किलोमीटर वॉक। फिर एक समय आया ढाई किलोमीटर ढाई किलोमीटर रनिंग और ढाई किलोमीटर ढाई किलोमीटर वॉक। इसमें समय लगा चार महीने। चार महीने मेरा बॉडी वेट केवल सिर्फ चार किलो कम हुआ। और जब चार किलो भी कम हो जाए ना, एक सैंतालीस इंच की नपी हुई कमर अगर दो इंच भी कम हो जाए तो लगता है बहुत बढ़िया हो गया। और जब मैंने मैंने कहा नहीं अब तो जिम करेंगे, कहता ना लेवल ऑफ confidence बढ़ जाता है अगर सिर्फ चार किलो वजन कम हो जाए। मैं जिम में गया और जिम में अक्सर लोग अपने आप से बात करते हैं। जिम में शीशे लगे किस लिए होते हैं? अपने आप को देखने के लिए होते हैं। तो मैं ऐसे अपने पेट को देख रहा था ऐसे करके, और मैं सोच रहा हूं इतने मोटे पेट के साथ सिक्स पैक एब्स। अब सोच रहा हूं मन में, तो मैंने बोल ही रहा हूं अपने आप से, कोई है ही नहीं इधर उधर। मैं सिक्स पैक एब्स, पिलर के उधर खड़े हुए दो जाट लड़के, करो ये देखियो ये मोटे ने क्या बोल रहा है ये।
कह रहा है सिक्स पैक ऐब बोल रहा है भाई, दूसरे को बता रहा है, अरे लाला सिक्स पैक ऐब बोल रहा है। कह रहा भाई ये एक साल में भी अगर पतला हो जाए ना, सिक्स पैक ऐब तो जमाने की बात है, मैं पांच साल दस साल की बात कर रहा हूं, अगर ये पतला भी हो गया तो पार्टी दूंगा अपने दूसरे दोस्त को। अच्छा फिजिक मेरी, पेट मेरा, और दो लोग पार्टी कर रहे हैं आपस में, भाई मेरे को क्या फायदा हो रहा है इसमें? मैंने कहा भाई बात सुन, पार्टी लूंगा मैं और जिम की फीस देगा तू, एक साल बाद मिलेंगे सिक्स पैक ऐब में। फिर मैंने डिसाइड कर लिया अब सब कुछ करना है। अर्ली मॉर्निंग उठकर रनिंग जॉगिंग रनिंग जॉगिंग अगले तीन महीने तक। फिर मेरे किसी दोस्त ने कहा एक ही जैसा करता रहेगा तो कोई रिजल्ट नहीं आएगा। फिर गर्मियां आ गई, स्विमिंग कर लिया, बैडमिंटन खेल लिया, साइकिलिंग कर ली और शाम के टाइम जाकर जिम कर लिया। लगातार मैं करता रहा। फिर मुझे एक अच्छा बंदा मिला कि भाई साहब डाइट के बिना कुछ नहीं होगा। मैंने कहा हाँ मैं तला भुना ये सब कुछ नहीं खाता। कह रहे ये डाइट नहीं होती, डाइट का मतलब है प्रॉपर न्यूट्रिशन, ये वो फलाना। मैंने कहा भाई बताओ। तो उसने एक पर्चा बना के दिया। मैंने तीन महीने डाइट को फॉलो किया, एक झटके से आठ किलो वजन कम हो गया। मुझे लगा यार मजा आ गया ये तो। मेरी लाइफ ऐसे हो गई जैसे मैं तो समझो दस साल पीछे चला गया लाइफ में, यंग एज पे चला गया। फिर मेरा जो क्रेज था वो और बढ़ने लगा और बढ़ने लगा। तो फिर मैंने और एक्सरसाइज करना शुरू की, स्विमिंग के साथ, रनिंग के साथ, जॉगिंग के साथ, पार्क के साथ, योगा के साथ। मैं टेस्ट एंड ट्रायल करता रहा, तीन तीन हर दो महीने कभी कुछ किया कभी कुछ, पर जिम कंटिन्यू था। एक टाइम जिम और एक टाइम कुछ और अलग एक्टिविटी करते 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 18 अप्रैल 2018 को मैंने सिक्स पैक ऐब का शूट कराया और उन्हीं लड़कों को जिम में मैंने कहा ये देखो सिक्स पैक। अब वो कह रहा भाई साहब डोला तो हमारा भी बन गया पर ये ऐब नहीं आ रहा, आपने क्या करा? फर्स्ट टाइम जब मैंने किया तब मेरा बॉडी फैट परसेंटेज था 40, फिर आया 30, फिर आया 22%, और 22% भी ज्यादा होता है सिक्स पैक के लिए, 18%, 20%, 15%, 15 से और ड्रॉप जाओगे तो और क्लियर दिखेगा। 96 किलो, फिर 85 किलो, फिर 70 किलो, फिर 70 से भी 3 किलो कम, 67 केजी तक जब मैं पहुंचा तो ये सिक्स पैक ऐब मैंने अचीव किया। और फिर मैंने उसी जिम में एक video रिकॉर्ड किया वहीं से, और उसी दिन जिस दिन वो बात हुई थी उसी दिन मैंने लाइव फेसबुक लाइव किया कि दोस्तों मैं Amit Maheshwari any time fitness में आज डेट ये है और आज से ठीक इतने समय बाद मैं यहीं पर इसी जिम में सिक्स पैक ऐब का रीशूट करूंगा लाइव video 18 अप्रैल 2018। ये बोल के मैंने लाइव बंद किया और मैंने बोला ये जो मेरे दो दोस्त हैं ये मेरे सबसे बड़े मार्गदर्शक और प्रेरक हैं जिन्होंने मुझे प्रेरणा दी कि माहेश्वरी जी सिक्स पैक आप बनाओ, आप बना सकते हो। और नेक्स्ट टाइम भी जब था तो वो उनकी मेंबरशिप भी थी। मैंने कहा बताओ भैया सिक्स पैक ऐब के, कह रहा जी बहुत बढ़िया सिक्स पैक ऐब है। और मैंने कहा ये सिक्स पैक ऐब, कह रहे हम भी माहेश्वरी से पूछेंगे कैसे बनते हैं। उन्होंने मजाक में बोला था, टोंट कस के बोला था, but I decided to transform and I transformed.
ये डिपेंड करता है कि क्या आप किसी भी लक्ष्य को हासिल करने के लिए दृढ़ निश्चय के साथ, संकल्प के साथ करने के लिए तैयार हैं। अगर करने के लिए तैयार हैं तो प्राकृतिक रूप से हर वो व्यक्ति आपको अपने आप मिल जाएगा जो आपको वहां ट्रांसफॉर्म करने में आपकी हेल्प कर सकता है। क्या आप सभी लोग तैयार हैं? पूरी बॉडी लैंग्वेज का तैयार हैं? पक्का? कि लक्ष्य कठिन हो तो पाने में मजा आता है, हिम्मत की हद से टकराने में मजा आता है, समंदर की अथाह गहराई पसंद है मुझे, आसमान की अनंत ऊंचाई पसंद है मुझे, समयबद्धता के साथ जीत जाने में मजा आता है। Thank you.